Uncut है इसलिए बोल रहा हूँ।
यहाँ पे आप खटाखट बोल सकते, कोई रोकने वाला नहीं।
दिल्ली की गाली और बॉम्बे की गाली में बड़ा फर्क है।
जैसे
जैसे एल सॉरी तो वहाँ अलग, यहाँ बोलेंगे ओ लो, तो वहाँ बोलेंगे ए लाओ,
आप बता सकते हैं। मजा किसमें ज्यादा आता है मगर?
मजा तो अपने में ही है, ओ लो इधर आ। <laughs> ये मुझसे करवाया जा रहा है, मैं कर नहीं रहा हूँ।
ये लड़कियों के साथ अक्सर होता है, कुछ क्रिंज बातें लिखकर भेजे।
लड़कियां लड़के कर देते हैं, लेकिन उसका अपना फीलिंग है तो उसको भी एक्सेप्ट करता हूँ। लड़कियां करती हैं, बिल्कुल करती हैं। अरे आप मेरे सामने हो, मैं आपको चबा के खा जाऊंगी। ईटी आप कई बार आप ही का कट रहा होता है, वो लड़का बैठा होता है तो मांग रहा हो, क्या फायदा। मतलब ये Uncut है इसलिए बोल रहा हूँ।
यहाँ पे आप खटाखट बोल सकते, कोई रोकने वाला नहीं। भाई छतरी खोलने का शौकीन एक दिल्ली का छोरा आया है हमारे पास Uncut में। ये इतनी बेहतरीन एक्टिंग करते हैं कि एक्टिंग करते करते ये खुद को भूल जाते हैं और ऐसे फर्राटे से गालियां देते हैं कि भाई सांस लेना भी भूल जाते हैं। मैं हूं निहारिका और आज हमारे साथ हैं the one and only Jatin Sarna. A big round of applause guys.
मुझे मुझे तो लगा था आप अच्छे उससे मेरा इंट्रोडक्शन कराएंगी, आपने छतरी भी खुलवा दी, गालियों में भी महारत हासिल है।
आप एक बात बता दो, यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं उसमें से कौन है जो नहीं जानता कि आप छतरी खोलने के एक्सपर्ट हैं?
मैं बल्ला भी अच्छा चलाता हूँ, बल्ला भी अच्छा चलाता हूँ।
यार देखिए, first impression is the last impression, है ना?
I agree, I totally
आज तक भी अगर आप जाएं और अपना नाम सर्च करें तो कम से कम 25 रील्स ऐसी आएंगी पहली जिसमें आपने छतरी खोलने की बातें की।
बिल्कुल करी होगी, बिल्कुल करी। मेरे को बुलाते भी है, सड़कों पे जा रहा हूँ तो ओ Bunty क्या हाल है, ऐसे ही चलता है उनका।
<laughs> कैसा लगता है जब आपका नाम ऐसे जतिन से एकदम से Bunty हो गया?
अच्छा है, ऑब्वियसली अच्छा तो लग रहा है, उसने पहचान दी है।
हाँ।
बट मैं चाहता हूँ कि मुझे जतिन सरना से ज़्यादा जाना जाए, क्योंकि हाँ वो मुझे अब उसमें मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट है।
जो जाना जा रहा है, जो जाना जा रहा है।
बट मुझे अच्छा लगता है अगर आपके कैरेक्टर से आपको लोग बुलाते हैं, याद रखते हैं। अभी जैसे हाल ही में सुबह की बात है, मैं अपनी शॉप पे गया हुआ था, तो वहाँ पे आ, कोई एक जानकार है, उनके छोटा बेटा है उनका, ग्यारह बारह साल का, वो आया और उसने जाते जाते मुझसे कहा आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा Chyawanprash Sahu जी।
हम्म।
तो मैंने कहा चलो पहुँच रहा है लोगों तक तो अच्छा ही है।
<laughs> मतलब उतना छोटा बच्चा है वो रिटेन कर पा रहा है, तो which is commendable, which is commendable guys.
करेक्ट।
उसके अलावा एक और बात जो जाननी बहुत ज़रूरी है वो ये है कि अब दूध वाली चाय मिल रही है या अभी भी?
काली चाय में एक पार्ले जी डुबो के खाना पड़ रहा है, लेकिन नहीं, दूध वाली चाय भी मिल रही है, कॉफ़ी भी मिल रही है और लस्सी भी पी लेता हूँ, तो कोई टेंशन नहीं है, सब कुछ ओके है।
हाँ। हम्म। सब कुछ बढ़िया है। आप दिल्ली के रहने वाले हैं और अब आप मुंबई चले गए और यहाँ पे मौसम होने लगा बड़ा हसीन सा, तो याद आती है दिल्ली की सर्दियों की?
बिल्कुल आती है। इनफैक्ट सर्दियों की एग्जैक्टली बात करूँ तो ये जो अक्टूबर से जब शुरू होता है ना, तो वो एक फूल है सफ़ेद रंग का जिसकी रात की रानी, उसकी महक आनी शुरू हो जाती है।
हम्म हम्म रात की रानी।
तो मैं कई बार ऐसा होता है, जैसे हर साल ऐसा होता है कि मैं फ़ोन करके पूछ लेता हूँ अपने किसी दोस्त से या जूनियर से कि भाई क्या सीन है, खुशबू आ रही है?
हम्म।
तो बोलता है दादा खुशबू आ रही है। मैंने बोला आने का टाइम है इसका मतलब। तो वो बहुत ही मतलब दिल्ली तो कंपेयर ही नहीं की जा सकती सर्दी के मामले में। मैं अभी भीमताल में था, बहुत अच्छी सर्दी हो रही है वहाँ, अच्छी ठंड है शाम के माहौल में, लेकिन दिल्ली का अपना एक पता नहीं एक याद है, यादें जुड़ी हुई हैं या एक अपना मज़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बॉम्बे में ऑब्वियसली मिस होती है वो सारी चीज़ें।
हम्म। और जैसे आप बता भी रहे थे, मैंने आपके इंट्रोडक्शन में कह दिया कि आप इतने फ्लो में गालियां दे देते हैं, मतलब बिना रुके ताबड़तोड़ एक के बाद एक। तो एक बात बताइए, ये दिल्ली की देन है या खुद का टैलेंट है?
अरे भैया ऑब्वियसली दिल्ली की देन है। गाली कौन अपनी माँ के पेट से थोड़ी सीख के आता है। <laughs> बाहर निकले सड़कों पे तो तेरी माँ की, तेरी बहन की, तेरे बाप की, तेरे चाचा की, और वो सब चल रहा है। लेकिन दिल्ली की गाली और बॉम्बे की गाली में बड़ा फर्क है।
जैसे?
जैसे एल सॉरी तो मतलब वो आपने देखा ही होगा।
गो ऑन गो ऑन।
<laughs> तो वहाँ अलग अलग स्टाइल से बोलते हैं ना।
आप बता सकते हैं, आप बता सकते हैं, हम बीप डाल देंगे।
तो मतलब जैसे यहाँ कैसे, और लड़कियां बैठी हैं, अब क्या करवा रहे हो मुझसे?
आपका कंटेंट लड़कियां भी देखती है।
मैं मैं चाहता हूँ कि मुझे more of a handsome romantic guy के तौर पे पहचाने, ना कि एक बदमाश।
तो सर शाहरुख खान ने भी तो डर की थी ना।
अब उस डर से बाहर निकल के मतलब मैं आप चाह रही हैं कि गाली दे दूं, तो जैसे यहाँ कैसे बोलेंगे ना कि सच में गाली दे सकते हैं, तो यहाँ बोलेंगे ओ लो, तो वहाँ बोलेंगे ए लाओ, तो ये डिफरेंस है।
बिल्कुल। हाँ भाई। <laughs> देखे सब हंस रहे, they are connecting with you.
हाँ मतलब तो ये फर्क है वहाँ पे, थोड़ा सा खींचा हुआ है और ज्यादा हमारा
हम्म, मजा किसमें ज्यादा आता है मगर?
मजा तो अपने में ही है। ओ लो इधर आ।
आज भी ऐसी दोस्तों से बात होती है घर पहुंच के?
नहीं, अब मेरा कोटा खत्म हो गया एक्चुअली गाली देने का, तो मैंने बहुत गाली दे ली ना उस दौर में और वो सब में, तो अब मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ नहीं।
हाँ। हम्म।
और फिर थोड़ा सा आप जैसे एक आप लेवल पे पहुंचते हैं ना, तो आप ऑटोमेटिकली हम्बल होना शुरू हो जाते हैं, आप कॉन्शियस हो जाते हैं कि आसपास लोग खड़े हैं, आपको देख रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
मतलब उन जगहों पे भी जहाँ पे मैं बहुत खुल के जीना चाहता हूँ, जैसे मेरा इंस्टीट्यूट है जो श्री राम सेंटर, तो मैं वहीं मिलूंगा।
हाँ।
अगर मैं दिल्ली में हूँ तो मैं पाँच बजे या सुबह बारह एक बजे के बाद से अगर मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ तो मैं वहीं मिलूंगा आपको।
हाँ। हम्म।
तो उस जगह पे थोड़ा सा मैं ये कर लेता हूँ अपने लोगों में, मगर जैसे ही थोड़ा सा इधर उधर निकलता है, लोग देख रहे हैं, तो फिर आप नहीं हर वक्त वो कर सकते, इसलिए वो कम हो गई है ऑटोमेटिकली।
हम्म। जैसे आप बात कर रहे हैं कि इंसान फेमस हो जाता है, लोग चार लोग पहचान लेते हैं, तो अब दिल्ली में गोलगप्पे खा पाते हैं आप आराम से ऐसे रोड साइड खड़े होके, या उसमें भी कोई याद आता है कि
हाँ मतलब गोलगप्पे तो मैं स्वाद से खाता हूँ, उसमें लोग आते जाते हैं, फोटो खिंचाते जाते हैं, मैं भी कोई दिक्कत नहीं, कभी उसी की प्लेट में से खा लिया, कभी अपना उसको दे दिया। तो ये कहीं भी कहीं भी इनफैक्ट सिर्फ दिल्ली की नहीं, चाहे वो बॉम्बे हो, चाहे अभी मैं यूके में था, उत्तराखंड में <laughs> तो भीमताल में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था, मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था।
हाँ। हम्म।
और लोग जिस तरह से मिल रहे थे, नीब करोली बाबा जी के यहाँ गया हुआ था, उनके मतलब मंदिर में उस जगह पे लोग मेरे को पहचान रहे हैं, तो मेरे लिए सच में इस, हाँ मतलब सच में, अरे प्लीज़ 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 सब पे आशीर्वाद है।
सर सर आप नीर कर, नीम करोली होकर आए ना, हम इनडायरेक्ट ब्लेसिंग ले रहे हैं आपसे।
तो वहाँ पे एक, एक, एक अलग वाइब थी और वहाँ लोग पहचान रहे थे, तो मैं यही भगवान को और बाबा जी को मैं यही धन्यवाद दे रहा था कि आपके दरबार पे खड़ा हूँ और लोग मुझे पहचान रहे हैं, अब इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती।
हम्म।
तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हर जगह लोग पहचानते हैं।
शानदार। हाँ। गोलगप्पे की बात हो रही है, आप दिल्ली के हैं, तो दिल्ली में ज़रा ये बता दीजिए कि जब भी आप आते हैं या अगर आपको याद करना है जब आप यहाँ रहते थे, तो पांच ऐसे कौन से स्पॉट्स हैं जहाँ आप खाना बहुत पसंद करते थे?
मैं क्योंकि मैं श्रीराम सेंटर में बहुत समय तक रहा और थिएटर कर रहा था, तो मंडी हाउस में मेरा बहुत वक्त बीता है और अभी भी वहीं बीतता है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो ऑफ कोर्स रिफ्यूजी मार्केट एक जगह है, रिफ्यूजी मार्केट में ढाबे हैं छोटे छोटे, तो वहाँ पर मैंने बहुत खाना खाया है, पार्टीज भी करी हैं वहीं पर।
हम्म। हाँ। हम्म।
एक वो जगह है, एक सरीन का ढाबा है थोड़ा सा आगे जाके शंकर मार्केट में, उनका नाम भी जतिन है, तो उनके ढाबे पे मैं आज तक खाना खाने चला जाता हूँ।
हाँ। हाँ।
बंगाली मार्केट में नथु स्वीट्स है और बंगाली स्वीट्स है, वहाँ पे खाते ही खाते हैं।
हम्म।
एक थोड़ा सा पीछे एक और स्पॉट है, आ, बाबर लेन है वो शायद, उसमें आ, छोले कुलचे बड़े स्वाद मिलते हैं, कढ़ी चावल और छोले कुलचे मिलते हैं, राम प्रसाद है उसका नाम, तो वहाँ पे रायता ले लिया और छोले कुलचे ले लिए, वो एक बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। हाँ।
अब बाकी दही भल्ले के लिए चांदनी चौक बड़ी फेमस जगह है, वहाँ पे शीशगंज गुरुद्वारे से थोड़ी सी पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के शायद बराबर में छोटी सी दुकान है, और उससे थोड़ी सी इधर आएंगे तो लाल किले पर अगर आप, फे, आप फेस करें तो राइट में एक दुकान है जलेबियों की, तो वहाँ पे हाँ वो मेरे ख्याल में वो है कूचा, कूचा महाजनी की रोड है वो, ऐसा कुछ है, वहाँ पे बहुत खाता हूँ।
हम्म। हाँ। हाँ, वो जो हाँ शुद्ध देसी घी जलेबा मिलता है इनफैक्ट बड़ा वाला, एकदम साइड वाली दुकान है।
हाँ एकदम कॉर्नर वाली दुकान है।
हाँ।
फिर एक और है, ये जब आप बंग, बंगला साहब की तरफ से निकलते तो वहाँ पे भी एक स्वीट की दुकान है वहाँ पे, मतलब ऐसा नाम वाम याद नहीं, लेकिन ये सब बहुत सारे स्पॉट हैं जहाँ पे बहुत खाना खाया है। नहीं तो कहीं भी मन लगता है जहाँ पे थोड़ा सा कुछ दिख रहा है, हाँ भाई चटपटा है, घुस जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
<laughs> छोले भटूरे कहाँ के सबसे स्वाद लगे दिल्ली में?
छोले भटूरे जब मैं नौकरी करता था करोल बाग में, आ, मेरे फूफा जी के यहाँ ज्वेलरी की शॉप पे नौकरी करता था, तो वहाँ पे करोल बाग में गफार मार्केट में एक बहुत फेमस दुकान है, वहाँ के मैंने बहुत खाए हैं।
हम्म। हम्म।
तो मेरे को दोपहर को इंतज़ार रहता था, माता मेरी जो खाना बना के भेजती थी, आज भी मुझे डब्बा देती है, मैं आज आया हूँ तो राजमा चावल पैक करवा के उन्होंने दिए हुए थे।
हाँ। हाँ। क्या बात है।
तो मैं कैसे भी करके ना ये सोचता था इसको स्किप कैसे करूँ, तो मन बनाने लगता था कि किसी को खिला दूंगा और जैसे दोपहर होगी तो वहाँ से छोले भटूरे जो है वो मंगवा लूँगा, तो वो खाता था मैं, वो बहुत फेमस है।
हाँ।
पूड़ी छोले हमारे लाल क्वार्टर में बहुत अच्छे मिलते हैं, वो खाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमृतसरी कुलचे हैं, आहा हा,
हम्म।
बट मम्मी के वो टिफिन की अब याद आती है मुंबई में?
हाँ मिस करता हूँ तो जब भी मिस करता हूँ उन्हें फ़ोन कर लेता हूँ।
हाँ।
तो जैसे वहाँ पे कुक है लेकिन कभी कभी मन करता है खुद बनाना है तो उनसे पूरी रेसिपी सुन के समझ के तो मम्मी फिर बड़ी देर तक फिर वो साथ में हो जाती है कि अब वो बना भी देगी तो ऐसा कर देती है।
हाँ। <laughs>
तो मैं बोलता हूँ हाँ मैं समझ गया, आगे बोलो आगे बोलो आगे बोलो।
हाँ।
हाँ तो ये काट के वो डाल दियो, फिर मसाले डाल दियो, फिर कुकर में छोले डाल दियो, फिर दो सीटी लगा लियो, फिर आधे घंटे वेट करियो, फिर चार मैं बस मैं समझ गया, चलो कट। अब आधे में भूल गया क्या करना है। अब डर ये नहीं है कि उनसे रेसिपी समझनी, उनके समझना है कि अब वो पूरी बात फिर से समझाएगी। तो फिर बैठ के हाँ फिर क्या होता है, फिर क्या होता है। फाइनली उनका एक कॉल आता है कि हाँ बन गए थे, और वाकई क्या स्वाद बनते हैं सुनने के बाद उनसे, तो मिस नहीं होती वो कभी मेरे से मेरी माँ।
खाना बना लेते हैं आप?
अरे बहुत अच्छा खाना बनाता हूँ।
क्या क्या बना लेते हैं?
आप मुझसे जो कहें मैं काले छोले बना लेता हूँ, राजमा बना लेता हूँ, पीली दाल बहुत मेरे हाथ की स्वाद बनती है, मैं चिकन बिरयानी बहुत अच्छी बनाता हूँ, मटन बहुत अच्छा बना लेता हूँ। तो कुकिंग में तो प्लीज़ गर्ल्स टेंशन नहीं है कोई भी।
<laughs>
कपड़े धो लेता हूँ, खाना बना लेता हूँ,
हम्म हम्म और और?
वो अपना टॉयलेट भी साफ कर लेता हूँ।
भाई ब्लॉक करो इन्हें।
मैंने झाड़ू मैंने इनफैक्ट झाड़ू पोछा भी लगाया है, कोई टेंशन नहीं है।
क्या बात है।
करना होता है कुछ काम अपने घर के ऐसे हैं ना जब जो करने पड़ जाते हैं, जैसे कोविड में हम सबने ही किया, उसका बहुत दिखावा भी किया, रील बना बना के, तो वैसा है।
हम्म हम्म हम्म। I am sure मतलब बहुत सारी लड़कियां इसके बाद आपको डीएम करेंगी, बोलेंगी are you available, are you available?
Thank you so much. <laughs> Yes.
अच्छा है आपने शादी नहीं की है। बहुत सारी लड़कियां जो इंतजार में थी मिस्टर राइट के लिए, वो आज कहेंगी यार मिल गया मुझे, मिल गया, खाना भी बना लेता है, बर्तन भी धो देता है, झाड़ू पोछा भी कर रहा है, टॉयलेट भी साफ कर रहा है।
हाँ हाँ, लेकिन मिल बांट के करेंगे, ऐसा नहीं है। <laughs> काम भी करना है भाई। एक,
तो आप बनाएंगे वो खाएंगी।
हाँ नहीं ये मिल बांट, ऐसा नहीं मिल बांटना नहीं, ऑब्वियसली मैं बिल्कुल एक मील तो बना दिया करूंगा, कोई टेंशन नहीं है।
हाँ ठीक है, तो यार बाकी एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है।
थोड़ा सा
Whosoever is looking out for Jatin, वो एक टाइम का खाना बनाकर आपको दे देंगे, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
चलिए जर्नी के बारे में आपकी बात करते हैं। दिल्ली से आपने पढ़ाई लिखाई की, उसके बाद ये आपकी गाड़ी जो है वो मुंबई की तरफ कैसे रुख करती है?
मेरा बहुत बचपन से शौक था एक्टिंग लाइन में ही आने का।
हम्म हम्म
मैं बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड था ना ये ग्लैमर ग्लैमर वर्ल्ड और उस सब में, और तो मुझे ये लगता था कि यार मैं और कोई काम में बेस्ट नहीं हूँ, पढ़ाई मेरे से होती नहीं है, एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में मतलब अ, करते थे हम एनुअल फंक्शन पे नाचना वाचना या रामलीला बहुत करता था मैं।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
तो मुझे ये था कि यार ये एक काम है जो मैं कर सकता हूँ, और इसके लिए ऑब्वियसली बॉम्बे एक जगह है, बट आपको शुरुआत करनी थी कहीं से।
हम्म
तो मैंने, मुझे मेरे कज़न का दोस्त था वो मिल गया, तो उन्होंने बताया कि यार ऐसे ना फिल्म बन रही है तो आपको पासिंग देनी है, एक्स्ट्रा का काम है। तो दिन के शायद डेढ़ सौ रुपये मिलते थे और लाना ले जाना उनका होता था, खाना भी मिलता था। तो मेरा इंटरेस्ट इन सब चीज़ों में से ज़्यादा होता था कि मैं उस एक्टर से देखूं कि मेरी हाइट उससे के बराबर है कि नहीं है।
या वो हीरोइन कितनी गोरी है। तो मेरा पहला जो, मेरी पहला जो पहली मुलाकात हुई वो हुई शाहिद कपूर और करीना कपूर से। तो उनकी फिल्म मिलेंगे मिलेंगे शूट हो रही थी और मैं गया तो मैंने बिल्कुल ऐसे शाहिद कपूर के बिल्कुल बगल से निकला, तो शायद एक दो इंच लंबे हैं वो, तो मैंने कहा यार कोई बात नहीं, हो जाएगा, जूते वूते पहन के हो जाएगा काम।
क्या बात है।
करीना कपूर ऑब्वियसली बहुत गोरी हैं, तो मैंने कहा ठीक है अपन भी कभी गोरे हो ही जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उस टाइम तो थे काले वाले थे, मुंह पे बहुत दाने थे।
हम्म।
शक्ल देख के ग्यारहवीं में मैं रो रहा था एक बार, मुझे याद है, मेरे जीजा जी हैं, उनके साथ मैं कहीं उनके काम से गया हुआ था और गाड़ी में बैठा हुआ था और मैं अपनी शक्ल देख रहा था उनके रेयर व्यू मिरर में, और मैं सोच रहा था कि यार मेरे इतने पिंपल हैं, बाल मेरे कोई सेट नहीं है, काला भी हूँ, दाढ़ी मूछ आ नहीं रही है। मैंने कहा क्या क्या रे, क्या हीरो बनेगा रे तू।
<laughs>
तो उस वक्त ऐसे सोच आती थी, लेकिन कॉन्फिडेंस इसलिए रखा क्योंकि और कोई काम आता नहीं था।
हाँ।
तो फिर फाइनली 2004 में एक बार बॉम्बे का रुख किया।
हम्म।
जिस दिन पहुंचा उसके अगले दिन वापसी टिकट कटा के आ गया।
क्यों?
वहां पे जिन लोगों से मिला, जिनके पास गया था, उन्होंने ही डिस्करेज कर दिया कि यार यहाँ नहीं हो पाएगा तुम्हारा कुछ। और जबकि मैं बोल के गया था मेरे को प्रोडक्शन हाउस में लगा लेना, मैं कोई काम कर लूँगा, मेरे को अभी एकदम हीरो नहीं बनना।
हम्म हम्म।
और कई लोगों के, घोष साहब, महेश भट्ट साहब, इन लोगों के ऑफिस में जाके you know गया तो पता लगा कि फ़ोटो पोर्टफोलियो कोई चीज़ होती है, वो फोटोज़ देनी होती हैं।
हम्म।
तो अपने पास तो पैसे ही नहीं थे, मेरे पास कुल पाँच हज़ार रुपये थे जेब में जब पिताजी ने मुझे दे के टिकट करा के भेजा था। तो फिर अगले दिन पकड़ के मैं वापस आ गया। Then it took almost like two years when finally I got uh, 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 admission in uh, Shri Ram Center.
हम्म।
वहाँ पे फिर मेरा सफ़र वहाँ से शुरू हुआ कि मुझे एक्टिंग स्कूल में मौका मिला। I am thankful to my teacher Mushtaq Kak साहब और अवतार सानी जी, जो कि उस वक्त पैनल में थे, आर्टिस्टिक डायरेक्टर थे मुश्ताक जी।
हम्म। हम्म।
उन्होंने, क्योंकि मैंने ना नाटक देखे थे, ना पढ़े थे, ना सुना था, कुछ नहीं पता था, मैं ऐसे ही उठ के चला गया कि एडमिशन की कॉल है तो मैं चला गया।
हाँ।
मेरे चाचा ने इनफैक्ट मुझे पैसे भी दिए कुछ और वो कटिंग भी दी, जिनसे मैं सबसे ज़्यादा डरता था, और उन्हीं से मैंने अपने दिल की बात कही कि मुझे एक्टिंग करनी है।
हम्म। हाँ। हाँ।
और उन्होंने ही मुझे कहा कि ये ले पकड़ पैसे, ये ले पकड़ पर्ची और जा। मेरा एडमिशन हो गया।
हम्म।
दो साल लगे और उसके बाद मुझे दिल्ली में फिर टीवी सीरियल और पहली फिल्म गांधी टू हिटलर मिली। लेकिन मैं जा नहीं पाया, बॉम्बे नहीं जा पाया क्योंकि पैसे ही नहीं थे। फिर मैं रेपेटरी में कम आ, काम करता, श्री राम सेंटर में काम करता रहा काफ़ी साल। मैंने बहुत नाटक किए, फिल्म्स करता रहा यहाँ पे, एक्स, मतलब एक्स्ट्रा जो बहुत बड़ा रोल नहीं है लेकिन दूसरे तीसरे नंबर का है।
हम्म।
तो करते करते मेरी जर्नी जो एग्जैक्ट आई वो आई सात उचक्के पे। तो सात उचक्के जिस दिन मैं उसका ऑडिशन देने जा रहा था उस दिन नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब से मैं मिला पहली बार। गैंग्स ऑफ वासेपुर हिट हो चुकी थी, वो मंडी हाउस श्री राम सेंटर में कैंटीन में बैठ के खाना खा रहे थे और मुझे आ, मेरा गिन्नी एक मेरा भाई छोटा या जूनियर भी है, उसने मुझे आके बोला कि दादा नवाज भाई आए हुए हैं। और मैं टॉयलेट जा रहा था, मैं छोड़ छाड़ के टॉयलेट में भागा नवाज भाई के लिए, उनसे मिला, वो खाना खा रहे थे और मैं ऐसे खड़ा हो गया अब जाके कि भाई बात करनी है, फोटो खिंचानी है, वो कह रहे हैं खाना खा लूँ।
तो <laughs> मैंने बोला आप आप खा लीजिए, मैं बाहर खड़ा हूँ। तो मैं बाहर गया, वो आए, उनके साथ फ़ोटो खिंचवाई, ऑडिशन देने गया। और पता नहीं क्यों ऐसा लगा कि यार एक पेज था, वो डायलॉग याद करना था। मैंने कहा यार दिल्ली में फिर वही ये लोग एक्स्ट्रा का काम देंगे, कुछ ऐसे ही रोल होगा, मुझे नहीं पता था वो बड़ा रोल है।
हम्म हम्म।
मैंने कहा छोड़ यार, नहीं देना ऑडिशन। मैं चला गया, मैं वापस चला गया। फिर मुझे लगा यार तू बॉम्बे जा नहीं रहा, तू यहाँ बैठा हुआ, बॉम्बे से लोग आए हुए हैं, तू कम से कम ऑडिशन तो दे। एक casting director Vicky Sadana casting director थे, उसके संजीव शर्मा डायरेक्टर थे, वो आए हुए, वो बैठे हुए ऑडिशन ले रहे हैं, तू ऑडिशन तो दे।
हाँ हाँ।
और मैंने यही कहा, जब मुझसे लोग पूछते भी हैं एक्टिंग में कैसे आना है तो कैसे शुरुआत करें, तो मैं उनको ये रिकमेंड करता हूँ, मैं जाओ, जाओ ऑडिशन दो, तुम्हारी प्रैक्टिस होगी कैमरे के सामने, वो करो।
हम्म।
मैं गया, मैंने ऑडिशन दिया, उनको ऑडिशन अच्छा लगा, उन्होंने मुझे एक और राउंड के लिए बोला कि एक और ट्राई करते हैं, उन्होंने समझाया किया, I was relax. मैंने कहा ठीक है चलो हो गया, मैं वापस आ गया। उसी टाइम आने लगा तो उन्होंने मुझसे पूछा आप क्या कर रहे हो अगले दो तीन महीने, मैंने कहा आपके साथ काम कर रहा हूँ। एंड वो दोनों हंसने लगे और उसमें हो गया। तो सात उचक्के वाज my first film, और इसको मैंने ऐसे लिया, मैंने कहा अब तू साथ में आ गया, अब तू साथ में आ गया। तो मेरा रेफरेंस सीधा गया अमिताभ बच्चन साहब पे कि बच्चन साहब की जो पहली फिल्म थी वो थी सात हिंदुस्तानी, तो सात में से एक थे, मतलब एक कंपैरिजन नहीं है लेकिन छोटा हूँ तो कर सकता हूँ।
हाँ।
तो मैंने किया, मैंने कहा यार उनकी भी थी, ये मेरी साथ है, अब घटेगा सब। फिर जो अगली फिल्म आई मेरठिया गैंगस्टर, उसमें पांच लोग थे, उनमें से एक था। फिर धीरे धीरे करके वो नंबर घटने शुरू हुए कि अब तीन में हूँ, अब दो में हूँ। फिर 83 आई, उसमें ग्यारह बारह चौदह लोग थे।
This is commendable.
लेकिन अब जो फिल्म आ रही है ऑनसॉम्बल है, लेकिन लीड में कर रहा हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आ गया है नंबर वन।
शानदार शानदार। मतलब और ये सात से आपको एक तक आते आते कितने साल लग गए?
ओए, अब चौ-, तेरह चौदह साल, मैंने 2006 में शुरू किया था, तो I think चौदह साल हो गए होंगे। लंबा, मतलब चौदह साल कहने में चौदह है, लेकिन बहुत लंबा रहा यार वो दौर। आज भी मतलब
आपको क्या लगता है कि ऐसी कौन सी एक ट्रेट होता है या मन में एक ऐसे कौन सा मोटिवेशनल थॉट होता है या क्या चलता है मन में जो आपको इतने सालों तक रोज कंसिस्टेंट रखता है, रोज मोटिवेटेड रखता है कि नहीं यार करना यही है?
बदला बदला, मतलब उसको वैसे नहीं कह रहा हूँ।
हम्म
फादर, फादर मेरा जॉइंट फैमिली थी, तो पापा बड़े पापा दोनों साथ में ही काम करते थे।
हम्म।
तो उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया अपनी ज़िंदगी में, वो दो कमाने वाले थे और खाने वाले चौदह लोग थे, और वो लोग करते रहे अपना काम। कर्जा इनफैक्ट बढ़ गया। वो हमको बोलते रहे कि हम मिडिल क्लास फैमिली के हैं।
हम्म।
अब जाके पता लगा हम लोअर मिडिल क्लास फैमिली के थे। वो डिफरेंस अब समझ में आया जब वो कर्जा देखा तो वो आ, वो इतना ज़्यादा था कि मतलब सुन के उस वक्त डर लग जाता था।
कितने का कर्जा था?
वो कभी करेंगे उसका भी कभी जिक्र आएगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
और बस वो आग थी, मतलब कोई ऐसा त्योहार नहीं था जिस पे रोया ना हो, और कोई ना, मतलब घर परिवार में सब रोते थे, सभी रोते थे। त्योहार है, दिवाली है, पंद्रह अगस्त है, होली है, रो रहे हो आप, क्योंकि नहीं है त्योहार मनाने के लिए पैसा नहीं है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि बहुत ही बुरे हाल थे, मगर वो जो खुशी होती है ना, वो खुशी मिसिंग थी कि किस हक से आप ये कर रहे हो। तो पैसा उसकी एक बड़ी मेजर वजह थी कि पटाखे जलाने, पटाखे नहीं है, पटाखों के लिए पैसे नहीं है, पतंग पंद्रह अगस्त पतंग उड़ाने के पतंग के पैसे नहीं है।
हम्म।
लेकिन मेरे चाचा हमेशा से इस चीज़ का ध्यान रखते थे, वो हमेशा पटाखे अरेंज कर देते थे, पतंग।
हम्म।
लेकिन पिताजी से मैं चाहता था कि वो करें, कि वो ला के दे अपने बच्चों के लिए पकड़, वो नहीं हुआ।
हम्म।
तो उनकी भी गलती नहीं थी क्योंकि वो और चीज़ों से जूझ रहे थे। वो वही इधर का पैसा उधर, उधर से पैसा आया, पैसा आया कस्टमर से तो वो चुका दिया उधार, उसको दे दिया, इसको दे दिया। तो वो एक बहुत दिमाग में ऐसे बैठ गई थी कि साला ये खत्म करना है, ये खत्म करना है काम, इनको भी निकालना है, खुद भी निकलना है, बाहर आना है इससे। और उसने मुझे पक्का बना दिया और मैंने अपने भाइयों को पक्का कर दिया।
हम्म। हम्म।
तो मैंने उन्हें बोला जिहाद है ये, हम जिहादी हैं, ये जिहाद है हमारा कि हमको इससे बाहर निकलना है। उनका सपोर्ट रहा, सब कुछ अच्छा रहा। फिर सबसे बड़ी जो चीज़ थी वो माँ बाप का आशीर्वाद, फैमिली सपोर्ट, लोग आसपास, दोस्त इतने खूबसूरत, इतने प्यारे मिले, चाहने वाले इतने मिले, इतनी दुआएं, इतनी ब्लेसिंग्स लोगों की, इतना प्यार मिला कि वो ताकत बनते गए। और मैं फिर खेल खेलता रहा अपना। मैं अपना पहला शो किया और उसके बाद लगातार फिल्म वगैरह करता रहा, पैसे जोड़ता रहा, देता रहा, करता रहा, करता रहा, करता रहा। आज I can say that मेरे पिताजी, आज मैंने उनको बोल दिया आप रिटायर हो, आप जो करना करो। छोटा भाई वो संभालता है काम, पापा को बोल दिया है आप जाओ ना जाओ आपकी मर्जी है, दुकान पे बैठो या जो मर्जी करो, अब आप अब आप फ्री हो,
हम्म। हम्म। अब वो कर्जा खत्म हो चुका।
खत्म है।
और एक बेटे के लिए, एक औलाद के लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
वो सब मुझे पता नहीं, लेकिन वो मुझे बस इतना पता है कि मैं उनको देख नहीं सकता था ऐसे, ना मेरी माँ को ना मेरे पिताजी को।
उन्होंने बहुत झेला अपने उसमें और मैं, मेरे को मतलब मेरा शायद पैदा इसीलिए हुआ हूँ मैं, शायद ये होना था और मुझे ये करना था, तो मैं तो अपना जन्म इसी के लिए मानता हूँ। बाकी मुझे एक्टिंग से बहुत प्यार है, उसको मैं छोड़ नहीं सकता, वो मेरे से अलग कर नहीं सकता, तो उसमें मज़ा आता है।
हम्म।
तो उसने बड़ी हेल्प करी, अगर ये काम नहीं होता तो उतना पैसा नहीं होता जो, जो मैं चुका पाता। तो I am really thankful कि सिनेमा ने मुझे चुना, भरत मुनि ने मुझे चुना कि जा बेटा तू एक्टर बनेगा, है ना, ऊपर वाले ने मेरी किस्मत में लिख दिया जा बेटा तू स्टार बनेगा। तो मुझे उस चीज़ की खुशी है कि इस विधा ने, एक्टिंग कला की विधा ने मुझे चुना कि तू रिप्रेजेंट कर हमें, तो ये मेरे लिए बड़ी बात है, सबसे बड़ी बात।
And congratulations, you are doing very very good, doing really good.
Thank you, thank you so much.
आप थोड़े से इमोशनल हो गए, थोड़ा सा गियर शिफ्ट करते हैं,
हाँ कर दीजिए, मेरे पेट में कुछ कुछ होने लगा है। <laughs>
बात करते हैं प्यार मोहब्बत की।
अरे यार हाँ,
सर गर्लफ्रेंड है आपकी?
नहीं अभी तो मैं सिंगल हूँ या बना जाने कितने इंटरव्यूज से मैं सिंगल हूँ यार।
सिंगल हैं आप, अप्लाई कर सकते हैं।
<laughs> बहुत सारे इंटरव्यूज से मैं अभी तक सिंगल ही हूँ। प्यार एक बड़ी कमाल की चीज़ है,
हम्म।
आ, उससे खूबसूरत चीज़ नहीं है। मतलब वो आपको इतनी ताकत देती है ना कि आप अगर आप किसी से प्यार करते हैं और आपको उसका साथ है और आपने उसको अपना साथ दिया हुआ है, तो फिर आप दुनिया की वाट लगा सकते हैं।
हम्म।
अगर वो नहीं है ना तो फिर आप कमज़ोर पड़ जाते हैं, डल हो जाते हैं। तो वो बड़ा ज़रूरी है कि कोई ऐसा पैशनेटली प्यार करने वाला हो, और मैं तो उसी में बिलीव करता हूँ, पैशन, लव में पैशन होना चाहिए, पागलपन होना चाहिए। वो कब मतलब हुआ भी, कई बार हुआ भी, लेकिन वही क्योंकि वो ऐसे दौर में हुआ जब मैं अब, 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 मैंने अपने प्रोफेशन और पर्सनल को मिक्स कर दिया, वहाँ गड़बड़ कर दी, जबकि ये दो बड़ी अलग चीज़ें हैं। उसको अलग चलाना था, इसको अलग चलाना था, लेकिन मैंने दोनों को मिक्स कर दिया कि मेरा प्रोफेशनल काम इस वजह से आ, वो तो नहीं हो रहा, डिस्टर्ब तो नहीं हो रहा, मैं टाइम नहीं दे पा रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं आज में नहीं जीता था, मैं कल में जीता था। तो मैंने अब जाके मुझे समझ में आया कि समझ में क्या आया, मैंने जब बड़े लोगों को सुना, जब आप ओशो को सुनते हैं, जब आप बड़े ऐसे लोगों को सुनते हैं, या और भी जो जिन लोगों ने इस, जो इस दौर से गुजरे हैं, जब आप उनको सुनते हैं तो समझ में आता है कि यार ये जीना भी ज़रूरी है।
हम्म।
उसकी आप कल क्या होगा उसकी चिंता में आज खराब मत करो। तो मैं कभी भी ऐसे भटक रहा होता हूँ ना कल के ख्याल में या परसों क्या होगा, मैं तब क्या करूंगा, तो मैं अपने आप को लाता हूँ, बेटा ये खराब हो रहा है, आजा वापस, इसको जी ले।
सही बात है।
वो तो जो होना होगा वो तो अभी है नहीं ना, कल बीत गया वो है नहीं, आने वाले का पता नहीं है, तो जो है उसको एंजॉय करो। तो ये चीज़ की डेवलपमेंट एक हुई है। तो अब मैं थोड़ा सा इस लिहाज से क्लियर हूँ कि अब प्यार करेंगे तो फिर प्यार करेंगे, फिर प्यार किया जाएगा, फिर
हम्म। पैशन के साथ।
पैशन के साथ किया जाएगा। होना वैसे ही चाहिए, नहीं तो नहीं होना चाहिए। किया है लेकिन प्यार किया है, ऐसी बात नहीं है। मिला भी बहुत है, ये भी बात बहुत सच है।
हम्म।
चाहे कितने भी लोग आए गए, लेकिन सबसे मिला, इज्जत भी मिली, प्यार भी मिला, और सबका बड़ा योगदान है मुझे एक बेहतर इंसान बनाने में। वो चीज़ें किसी वजह से नहीं आ, बन पाई, लेकिन I am happy.
हम्म। Okay, तो आ, प्यार मोहब्बत की बात कर ली हम लोगों ने। ये लड़कियों के साथ अक्सर होता है कि उनके डीएम में ना ऐसे लड़के कुछ कुछ लिखकर भेज देते हैं। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है या फेमस होने के बाद ऐसा होता है कि लड़कियां में भी कोई सीरीज़ देखने के बाद या आपका कोई शो देखने के बाद वो ऐसे आपको डीएम करे, कुछ क्रिंज बातें लिखकर भेजे?
लड़कियां लड़के कर देते हैं।
<laughs> Please please, I would love to know.
अरे हाँ यार, और वो प्यार मुझे पता नहीं उस प्यार को कैसे, देखो प्यार है वो किसी के लिए भी हो सकता है ना, वो लड़के भी जब करते हैं
हाँ।
तो मैं, मुझे पता नहीं उसको कैसे लेना है, लेकिन वो प्यार करता है भाई, उसकी अपनी इच्छा है, तो मैं बड़े सहजता से उसको ना एक्सेप्ट कर लेता हूँ, क्योंकि अगले का प्यार है ना।
हाँ।
मुझे, मैं वैसा नहीं हूँ तो वो एक अलग चीज़ है, मेरी सेक्सुअलिटी एक अलग है, लेकिन उसका अपना फीलिंग है तो उसको भी एक्सेप्ट करता हूँ।
हाँ।
लड़कियाँ करती हैं, बिल्कुल करती हैं, और सीरीज क्या फोटो देख के कर देती हैं, you looking hot today.
कोई आपको कोई आपको ऐसा क्रिंज सा मैसेज याद है या डीएम याद है जो आपको आया हो, जिसके बाद आपने बोला अरे यार ये लड़कियां भी ऐसा लिख देती हैं?
हाँ, वो चब, अरे आप मेरे सामने हो, मैं आपको चबा के खा जाऊंगी। और मैं डर गया, मैंने कहा मतलब कुछ और करना चाहिए हमें, चबा के खाने खाना क्यों है भाई फिर। लेकिन वो अपना अपना मतलब है हर चीज़ का शायद। I want to eat you, bite you, क्या पता नहीं वो जो भी होता है, ईट यू आप, मतलब ये Uncut है इसलिए बोल रहा हूँ वैसा।
यहाँ पे आप खटाखट बोल सकते, कोई रोकने वाला नहीं है।
हाँ, तो बहुत बहुत मैसेज आते हैं ऐसे, लड़कियां हैं कॉन्स्टेंटली और कंसिस्टेंस कंसिस्टेंसी के साथ मैसेजेस आते हैं।
इतना प्यार है उन्हें आपसे।
हाँ मुझे पता है, कई बार फोटोज मांग लेती हैं, तो फिर मैं थोड़ा सा सोचता हूँ अब कौन सी वाली दूँ, मतलब कौन सी वाली मांगी जा रही है।
<laughs>
लेकिन बहुत ज़्यादा मतलब उसमें इन्वॉल्व भी नहीं होते ना, कई बार आप ही का कट रहा होता है, कोई लड़का बैठा होता है तो मांग रहा हो, क्या फ़ायदा।
हम्म।
बट नहीं, I am really very thankful to everyone who messages me, और कई तो बहुत पुराने टाइम से भी अभी तक कर रहे हैं, कर रही हैं, और बहुत इज्जत और बहुत ही प्यार से, बहुत एहतराम से उनके मैसेजेस आते हैं और मैं रिसीव करता हूँ, और बिल्कुल बता ही दिया बाकी मैंने क्या क्या कहती हैं वो करने को।
हम्म। <laughs> चलिए बढ़िया है ना। आपको फटाफट जवाब देने हैं, एक रैपिड फायर सेशन करेंगे आपके साथ।
अरे यार यही अब यही तो डर लगता है, हैम्पर दो मत दो भाई, रैपिड फायर से डर लगता है।
हैम्पर नहीं है, बहुत क्यूट क्यूट से प्यारे प्यारे से क्वेश्चन है।
चलो देखते हैं।
मुंबई की बारिश या दिल्ली की सर्दी?
दिल्ली की सर्दी।
लास्ट पर्सन जिसको आपने कॉल किया था?
आ,
हम्म, आप चेंज कर रहे हो।
विकास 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 है मेरा। नहीं अभी मेरे को एक सोचना है, बहुत देर होगी, एक दो घंटे से तो मैं आपके साथ बैठा हूँ। इसको किया था अपना पुनीत को कि भाई मैं आ गया हूँ, आजा नीचे फटाफट। <laughs>
अच्छा, सबसे महंगी शॉपिंग कितने की की है?
वही डेढ़ एक लाख रुपए की करी होगी। कोई एप्पल ने हमारे बहुत पैसे खाए हैं, उसी का मोबाइल लिया होगा, या उसकी वॉच, अरे यार वॉच ले ली उसकी अस्सी नब्बे हज़ार की।
हम्म। <laughs>
फिर समझ में आया मैं भी कितना बेवकूफ़ आदमी हूँ, मेरे पिताजी की ज्वेलरी की शॉप है, मुझे गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए था, मैंने नब्बे हज़ार वहाँ लगा दिए।
हाँ।
अब मैं ढूंढ रहा हूँ कि ग्राहक को ये घड़ी खरीद ले मुझसे, वो पड़ी हुई है।
भाई किसी को लेनी हो इनकी वॉच है, अब तो और वो महंगी देंगे क्योंकि इन्होंने पहनी भी है।
हाँ, जो एट सीरीज नाइन सीरीज जो भी पिछले साल की थी, अनटच्ड, अनटच्ड विद बॉक्स।
सो गाइस, अरे you have to say I touched,
मतलब ऑब्वियसली मैंने कुछ दिन पहनी है, I touched
I touched. अच्छा, लोकल में कभी बिना टिकट के ट्रैवल किया है?
कई बार किया।
पकड़े गए हैं?
नहीं,
टैलेंट है बॉस।
अरे दिल्ली वाले हैं।
फेवरेट फिल्म कौन सी है आपकी?
मेरी फेवरेट फिल्म मुझे सबसे ज़्यादा रॉकी पसंद है, जो सिल्वेस्टर स्टैलोन की फिल्म है।
हाँ।
वो इतनी इंस्पिरेशनल फिल्म है, उसका हर पार्ट मेरी मतलब ऑल टाइम फेवरेट है।
हाँ।
बट साइमल्टेनियसली मुझे बिफोर सनराइज पे मेरा दिल बहुत निकल के जाता है, वो फिल्म मुझे बहुत पसंद है। परसूट ऑफ हैप्पीनेस है। तो ये कुछ फिल्में जो मेरी बहुत, मतलब ये आप आप डाउन हो, आप फिल्म लगा लो और आप सुबह ऐसे बॉक्सिंग करते हुए उठता हूँ मैं तो सिल्वेस्टर स्टैलोन की तरह।
हम्म।
तो ये कुछ मेरी बहुत फेवरेट फिल्म है।
आपका पहला पेचेक कितने का था?
पे चेक होगा साढ़े तैतीस सौ रुपये का, three thousand three hundred rupees I think, वो था पहला। उससे पहले सौ सौ रुपये के भी कटे हुए हैं। तो मैं ट्रांसलेटर भी था।
हम्म।
मैं आ, ये एक जॉब होती है, आ, कैसे सैंपल्स बांटते हैं लोग, सर्वे करते हैं ना, जैसे कोई एक कंपनी है वो अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है तो वो सैंपल बांटती है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो मैं घर घर जाके लोगों के सैंपल्स बांटता था, तो उनको सैंपल देता था कि ये सैंपल है, आप इसको यूज़ कीजिए।
हम्म।
जैसे मान लो कोई शैम्पू है, वो दे दिया, ये लॉन्च होने वाला, आप इसे यूज़ कीजिए फिर हमें बताइएगा। तो वो जो पेपर में वो अपने फीडबैक देते थे, तो वो मेरा एक दोस्त था जो मेरे घर के बिल्कुल सामने रहता था, पवन और अमरीश दो भाई थे।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ।
नाम इसलिए ले रहा हूँ कि मुझे तुम लोग याद हो, मैं तुम्हें भूला नहीं हूँ। तो वो दोनों ये काम करते थे, मैं भी करता था। फिर वो हिंदी में लाते थे वो लिख के, तो उसका ट्रांसलेशन का काम मुझे देते थे कि तू इंग्लिश कर दे। तो वो मैं काम जो है रात रात भर बैठ के करता था। उससे कभी चार सौ रुपये, कभी सौ रुपये, कभी पाँच सौ रुपये, कभी हज़ार, इस तरह से आ, मिलता था। तो शायद पहला चेक डेढ़ सौ दो सौ रुपये का रहा होगा।
अच्छा, आपका फेवरेट एक्टर कौन है? एक मेल एक फीमेल।
अभी मैं आ, मतलब यहाँ दो लोगों का नाम लेना चाहता हूँ, इनफैक्ट तीन चार का लेना चाहता हूँ, बट सबसे पहले जिनकी वजह से या जिस कारण से मैं जो भी हूँ या जो भी मेरी इंस्पिरेशन का सबसे बड़ा सोर्स है वो अक्षय कुमार।
हाँ हाँ।
अक्षय कुमार साहब को देख देख के मैं बड़ा हुआ हूँ, उन्हीं को मैंने फॉलो किया, उनके लिए चोरी करी, उनके लिए अपने ही घर में चोरी करी, उनके लिए मैंने पैसे लोगों से ऐंठ के मैगजीन्स खरीदी और आज भी मेरे पास उनके करीबन सात सौ आठ सौ हाथ के कटे हुए फोटोज हैं।
हम्म। क्या बात है, क्या बात है।
आराम से। अभी कम हो गए, कुछ एक सामान मेरा किसी कबाड़ी वबाड़ी को भी दे दिया मेरे घर वालों ने, लेकिन कुछ जो बचा हुआ है।
हम्म।
और वैसे मुझे इरफान खान साहब से बेहतर कोई लगता नहीं है और वो एक कमाल अभिनेता है, तो मुझे वो बहुत पसंद है।
हम्म। हम्म।
मेल की अगर बात करें तो। फीमेल में कंगना रनौत का कोई जवाब नहीं है, वो बहुत ही कमाल की अभिनेत्री हैं। और मेरा जिस पे क्रश है वो कियारा है, लेकिन अब सिद्धा सिद्धार्थ भाई मौका ले चुके हैं। बाकी टैलेंट, हाँ मतलब ये लोग मुझे बहुत पसंद है। वैसे तो बहुत सारे एक्टर्स हैं, उनका काम देखता हूँ तो चौंक जाता हूँ, अचंभित हो जाता हूँ, इतना कमाल, इतना खूबसूरत काम करते हैं। रवीना टंडन मतलब
<laughs>
क्रश है ऑल टाइम। मतलब
अच्छा, आप कौन सा गाना है जो ऑन लूप सुन रहे हैं?
अभी मैं वो सुन रहा हूँ, अभी तो मेरी, अरे यार ऐसे मत करो, अभी मैं वो सुन रहा हूँ एनिमल का हुआ मैं,
दो लाइन सुनानी पड़ेगी। अरे अच्छा, नवाजुद्दीन सिद्दीकी आपको सेक्रेड गेम्स में ज़्यादा पसंद आए हैं या गैंग्स ऑफ वासेपुर में?
गैंग्स ऑफ वासेपुर में।
और क्योंकि आप दिल्ली के हैं, so your time starts now. तीस सेकेंड में आप कितनी गालियां दे सकते हैं? शुरू कीजिए।
यार ये क्या बात हुई यार, उसमें ज़्यादा हो जाएगा, बेचारे कान में से खून आ जाएगा लोगों को। वो देखो पीछे करें, नहीं नहीं सुना सुना, नहीं नहीं यार please, अरे
Come on, come on, public request guys. Yes sir.
अरे कभी मुझे रोमांस करने दोगे नहीं दोगे मुझे।
सब रोमांस करते हैं, नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने भी रोमांस किया है, आप भी करेंगे। Come on.
Yes, is it really happening?
Yes, you're on Uncut, everything happens here.
मतलब गाली देनी है,
Go on.
गांड मादर बहन लव चूत भोसड़ी चुद। नहीं नहीं इना चल में मैं हार गया भाई, इना चल में
But it was fantastic, thank you so much. <laughs> अब हम बात करेंगे हमारी प्यारी ऑडियंस से, जिनके बहुत सारे सवाल होंगे आपके लिए।
प्लीज।
सो, एक एक करके आप लोग माइक एक दूसरे को दीजिएगा, लड़िएगा झगड़िएगा नहीं, बाल वाल नोचने नहीं है। Okay, so we can start with the first person. या
Sir, आपने बहुत अलग अलग वैरायटी के रोल्स किए हैं। 83 में आप क्रिकेटर थे, बाकी और ख़ाकी में भी आप थे, आपका सेक्रेड गेम्स में भी रोल था, लेकिन हर रोल के लिए आपने एक बहुत डिफरेंट कैरेक्टर पोर्ट्रे किया है, तो उसमें आपने अपने आप को अडेप्ट कैसे किया? कुछ आप हमें टिप्स दे सकते हैं तो।
शुक्र है तुमने अडाप्ट बोला, उसमें लुक की बात नहीं करी, क्योंकि अमूमन होता यही है कि एक कैरेक्टर से दूसरे में जाना है तो आपने लुक चेंज कर ली, लेकिन वहाँ पे भाषा भी अलग थी, वहाँ पे मैनरिज्म भी अलग थे, तो वो मेरी एक वो मेरी एक प्रैक्टिस है जिसको मैं मतलब जिसमें मैं इवॉल्व हो रहा हूँ कि जब भी मैं कोई कैरेक्टर करूँ तो वो कैरेक्टर मेरे पिछले काम से अलग लगना चाहिए, खाली लुक के बेस पे नहीं। तो इसके लिए ऑब्वियसली मेहनत है, क्योंकि वो डायलेक्ट पकड़ना, वो लैंग्वेज पकड़ना वो है, और उससे ज़्यादा वो साइकी पकड़ना कि उस क्षेत्र का आदमी कैसे सोचता है, कैसे बोलता है, उसकी मतलब ज्योग्राफी क्या है, इकोनॉमिक क्या है उसकी, उसका बिहेवियर क्या है।
हम्म।
तो जैसे अगर सेक्रेड गेम के बंटी की बात करें तो बड़ा रूथलेस सा आदमी है, है ना, किसी को कुछ समझ समझता नहीं है, गाली भी देगा, बदतमीजी भी करेगा, औरतों से भी बदतमीजी करता है वो। वहीं पर जब यशपाल शर्मा आते हैं तो वो एक जीवित कैरेक्टर थे, वो पंजाबी है तो बहुत ज़्यादा मेरे करीब भी थे, लेकिन उसका एक अलग माइंडसेट है। उसको वर्ल्ड कप खेलने गया और उसको अपनी कंट्री के लिए कुछ करना है, उसको देश का नाम रोशन करना है, उसको ये प्रूव करना है कि मैं इस क्रिकेट टीम, इस स्क्वाड में जो हूँ वर्थ हूँ, अगर आपने मुझे लिया है तो मैं हूँ बिल्कुल आपके, आपको पूरा सपोर्ट करूँगा। उसकी फैमिली स्ट्रगल कर रही है जबकि, तो उनकी वाइफ प्रेग्नेंट है, वो आदमी क्रिकेट खेल रहा है, और शाम को मैच ख़त्म होते ही वो भागते थे टेलीफोन बूथ पे कॉल करते थे, तो वाइफ रेनू मैम, तो वो फ़ोन उठाती थी, वो नहीं उठाती थी, वो पड़ोसी के घर में फ़ोन करते थे, फिर पड़ोसी बताता था तू आजा फटाफट, वो प्रेग्नेंट लेडी वहाँ आती थी, फिर ये फ़ोन करते थे, फिर बात होती थी।
हम्म
तो वो यहाँ पे चलाना, वो हमने फिल्म में नहीं दिखाया, लेकिन वो कॉन्स्टेंटली मेरे दिमाग में चलता रहता था कि मेरी वाइफ प्रेग्नेंट है, मेरी वाइफ घर पे अकेली है, मैं यहाँ क्रिकेट खेल रहा हूँ। या फिर वो आ, ये ख़ाकी हो, तो ख़ाकी में जो वो बंदा है वो कर रहा है गलत, Chyawanprash हो गलत कर रहा है, उसको पता है उसकी बीवी स्लीपिंग विद समवन एल्स, वो खुद किसी और से बात कर रहा है, लेकिन उसको पता है बड़ा मुद्दा क्या है, पॉलिटिक्स, कि मुझे पॉलिटिक्स में आना है, तो उसके लिए मैं ताकतवर तो नहीं हूं, मैं हाथ से मार नहीं सकता हूं, जबकि वो शार्प शूटर था किताब के हिसाब से, लेकिन उसको पता है कि मैं दिमाग चलाऊंगा, मैं चाणक्य हूं और मुझे अब सामने जो बंदा है वो चाहिए जो इसको एग्जीक्यूट कर गया।
हाँ।
तो वो ऑब्वियसली अविनाश का कैरेक्टर था।
हम्म।
तो ये चीज़ें दिमाग में चलानी पड़ती हैं, स्क्रिप्ट पढ़ के ही आती है, जब आप कैरेक्टर पढ़ रहे हो, कर रहे हो, तो डायरेक्टर आपको ब्रीफ करता है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो लगातार मैं <clears throat> पढ़ता और समझता रहा हूँ और अभी भी चल रहा हूँ उसी पे।
हम्म।
Thank you.
इसी की बात से एक बात मैं ले लेती हूँ, क्योंकि आप पॉलिटिक्स की बात कर रहे थे, क्या आपका कोई ऐसा इंटरेस्ट है पॉलिटिक्स में या आप कभी पॉलिटिक्स में उतरना चाहेंगे?
हाँ, मतलब अगर ज़रूरत पड़ेगी तो बिल्कुल आएंगे। पॉलिटिक्स में क्यों, मैं तो आ, सेना में जाना चाहूँगा, आर्मी में जाना चाहूँगा। माता, देश माता, भारत माता को जब भी ज़रूरत पड़ेगी पहले सफ़े में हम पाए जाएंगे, अगर ज़रूरत पड़ गई तो, मतलब बंदूक भी उठा ली जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये ज़िंदगी देश के नाम पे है, उसमें कोई दो राय नहीं है।
क्या क्या
झंडे के नाम पे, देश के नाम पे, भारत माँ के नाम पे। तो पॉलिटिक्स में उसके थ्रू पड़ेगी ज़रूरत तो वहाँ चला जाऊँगा, वहाँ पड़ेगी तो वहाँ चला जाऊँगा, वरना एक्टिंग की तो चल ही रही है अपनी दुकान, उसमें कोई टेंशन ही नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन.
जी
सर मुझे ना एक क्वेश्चन पूछना था। जैसे आपने बोला कि आपको कुकिंग का शौक है, आप खाना बहुत अच्छा बनाते हैं, तो आपको वाइट सॉस पास्ता बनाना आता है?
जी, वो कैसे बनता है? पास्ते से एक्चुअली मुझे थोड़ी सी नफरत है, I am so sorry, but मुझे वो थोड़ा, क्योंकि मैदा वैदा है ना, वो ख़राब करता है, तो अपन खा नहीं सकते वो सब। तो रोटी बहुत सोच समझ के खानी पड़ती है।
सैलेड सैलेड.
हाँ, एक दो रोटी नहीं, मैं ऐसा नहीं हूँ यार, सैलेड वैलेड वाला अपना कोई चक्कर नहीं, बिल्कुल देसी आदमी हूँ भाई, पेल के खाता हूँ। सुबह कुलचे खा के आया हूँ अमृतसर ही, वो भी पिताजी ने बोला भाई आलू के कुलचे हैं, मैंने कहा लाओ पेलेंगे, लस्सी भी पियेंगे। लेकिन
और सर आपने कहीं अपने पेट का या पेट लवर का ऐसा कुछ डिस्क्राइब नहीं करा, आप पेट लवर हो?
I am, मगर मेरा कोई पेट है नहीं। लेकिन मुझे मुझे एक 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 समय आया था जिंदगी में अभी जब बहुत अकेला था,
Hmm hmm
घर पे भी कोई नहीं है तो मैं भी अकेला हूँ, कहीं आना जा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं हूँ बहुत बाहर चले गए, किसी के साथ भी घूम लिए, कहीं भी पार्टी कर रहे हैं,
hmm hmm
तो घर पे इतना रहा कि मुझे ऐसे होने लग गया था कि यार, क्योंकि काम का भी कुछ ऐसा चल रहा था, फिर मुझे लगा कि यार एक कुत्ता ज़रूर पाला जाए। तो बीगल के पीछे मैं पड़ा हुआ था कि कहीं से बीगल मिल जाए। मैंने एक अपने जूनियर को कहा भी कि यार तू दे दे, कह रहा यार दादा आप पच्चीस तीस हज़ार का मिल जाएगा पपी, आप पाल भी लोगे, लेकिन वो आपको उसकी सेवा बड़ी करनी पड़ेगी, फिर आप उसको छोड़ के जा नहीं सकते। शूट पे आप जाओगे वो अकेला पीछे रहेगा, कोई फ़ायदा नहीं।
खाना खाना छोड़ देंगे वो।
हाँ वो, और वो मुझे फिर बाद में उसकी कुछ वीडियोस भी देखी तो वो गद्दे वद्दे भी फाड़ देता है, तो मैंने कहा नहीं ये अभी तो नहीं हो पाएगा, तो लेकिन करूँगा मैं ज़रूर, एक बार ज़रूर ज़रूर किया जाएगा ये काम।
हाँ, वो बहुत सेंसिटिव होते हैं। Okay sir, thank you so much.
Thank you.
Anybody else?
Sir मैं ये पूछ रहा था कि अ, अगर आपको सर अ, कोई रोल अगर करना पड़े मतलब आप किस तरह के रोल करना चाहते हो सर अब आगे?
रोमांस, मैं थक गया यार ये एक्शन गाली दे दे के, मतलब एक्शन तो नहीं किया मैंने अभी बहुत, लेकिन वो जो बड़े स्ट्रेट सीरियस इंटेंस कैरेक्टर है ना वो कर लिए, मत कर लिए, मतलब ऐसे नहीं कह रहा हूँ बहुत कर लिए। अभी क्या मैं सोलहवां सत्रहवां प्रोजेक्ट कर रहा हूँ अपना, अठारहवां कर रहा हूँ।
बीस बाईस साल के यार, काम ही कितना किया अभी मैंने।
She knows. तो रोमांस एक वो है, क्योंकि इंडिया के अंदर रोमांस का बड़ा चलन है, तो जब तक आप रोमांस ना करो तो आप हीरो नहीं माने जाते हो, ऐसा मुझे लगता है।
हाँ, किस एक्ट्रेस को रोमांस करना पसंद करेंगे आप?
तो कियारा बताया तो आप, तारा सुटारिया भी है, ऐसी बात नहीं है, कियारा है, तारा है।
<laughs> हाँ, I am manifesting आपको ऐसे मल्टी स्टारर फिल्म मिले जिसमें आप एक मेल हो, बहुत सारी लड़कियां हों, है ना?
ग्रेट। किसकी बायोपिक बनने वाली है भाई?
<laughs>
तो रोमांस का बहुत वो है, एक्शन भी करना है और कॉमेडी मेरी बहुत अच्छी है तो वो भी ज़रूर किया जाएगा।
एक सवाल ये है कि जैसे सभी फील्ड में है ये, और आप जिस फील्ड में उसमें भी क्या आप देख पाते हैं कि जब तक हमें रिसोर्सेज कम मिलते हैं या हमारे ऊपर लिमिटेशंस बहुत होते हैं, तब तक हम अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, और एक बार हाथ पैर खुल जाएं तो लोग अच्छा नहीं कर पाते। कुछ ऐसा है आपको लगता है?
कमाल का सवाल है यार तुम्हारा। Thanks to thanks to you for asking this this question actually. ये बहुत सही बात है कि जब आपके पास नहीं होता है तब आप आग उगल रहे होते हो, और जब हो जाता है तो आग आग भी ठंडी हो जाती है, इसलिए वो ठंडी होने नहीं देनी है। मैं जब मेरे पास नहीं था, जब रिसोर्स नहीं थे, क्योंकि मैंने जिस इंस्टीट्यूट से मैं पास आउट हूँ ना, वहाँ पे हमने वो वर, वो कॉस्ट्यूम पहना है जो हमसे 20 साल पहले लोगों ने पहना था। तो मतलब मैं जब नाटक कर रहा था असगर वजाहत साहब का, जिस लाहौर नहीं वेखे और जमिया नहीं, वो मैंने किया था two thousand what nine nine या टेन में। तो हमने जो कपड़े डाले थे वो 96 में जब वो नाटक हुआ था, हबीब तनवीर साहब ने डायरेक्ट किया था, तब जो लोगों ने डाले थे वही कॉस्ट्यूम हमने डाले थे। तो सेट भी कुछ नहीं मिलता था। जब मैं कोर्स में था तो मैं बड़ा रश्क करता था एनएसडी पास आउट्स और एनएसडी से और एनएसडी के लोगों से कि यार ये एक नाटक करेंगे, इन पे हजारों लाखों रुपया लगेगा, इनका सेट लगेगा, इन पे कॉस्ट्यूम होंगे, ये महीने महीने दो दो महीने प्रैक्टिस करेंगे, वहीं जिएंगे, रहेंगे, सोएंगे, खाएंगे, और हम दो घंटे के लिए जाएंगे, कॉस्ट्यूम भी हमें नहीं मिलेगा, वो भी साला कई बार अपने घर से लेके जाना पड़ता था, क्योंकि बड़ा मन करता था ना, आप रशियन नाटक कर रहे हो, ओवरकोट नहीं डाला तो क्या फायदा हुआ।
हम्म।
आप कर रहे हो चेखोव का नाटक आ, सीगल, और आपके पास कपड़े नहीं है, धोती में आप सीगल तो नहीं कर पाओगे ना, बड़ा अजीब लगेगा।
सही बात।
तो अभी भी जब अब जब मेरे पास जो चीज़ें हैं, जैसे अब एक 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 स्टेटस है, एक आपका लेवल है, तो अब अगर चीज़ें नहीं भी होती तो भी मैं ये नहीं करता हूँ कि यार ठीक है इतना ही करूँगा फिर जितना ज़रूरी है, मैं और ज़्यादा एफर्ट डालता हूँ। अब मैं बिल्कुल इन्वॉल्व हो जाता हूँ मेरे डायरेक्टर्स के साथ, प्रोड्यूसर्स के साथ, कास्ट के साथ, कि चलो let's make a good and a better thing, project को और कैसे अच्छा बनाया जाए।
हम्म।
तो वो आने नहीं देता हूं मैं अपने अंदर, को किसी को भी नहीं आने देना चाहिए, क्योंकि अगर आप रिलैक्स हो जाओगे, आपकी फायर अगर ख़त्म होगी तो आप कुछ नया नहीं देने वाले हो, फिर आप अपने आप को रिपीट करने वाले हो। तो इसलिए कॉन्स्टेंटली पढ़ना ज़रूरी है, देखना ज़रूरी है, खुद को पहचानते रहना ज़रूरी है। तो
सर रोमांस के टॉपिक पर ही आते हुए आपने बोला था आपको बहुत सारे डीएम्स वगैरह आते हैं, तो ऐसा कौन सा डीएम है जो देखते ही आप लाइक ये बहुत अच्छा है?
आइए,
वैसा वाला अगर कोई आपको ऐसा डीएम आया हो तो, और आप अपनी तरफ से भी ऐड कर सकते हैं।
नहीं, मुझे जब देखो मैं मैं आ, मेरे अपीयरेंस पे बात होगी ऑब्वियसली कोई लड़की अगर आपके अपीयरेंस पे बोले कि आप अच्छे दिखते हैं, आप हैंडसम दिखते हैं, या आप खूबसूरत हैं, या आप बड़े मैचो हैं, या जो भी है, वो एक है ही है। और जब कोई मेरे काम से रिलेटेड मेरी बात करता है, तारीफ़ करता है, तो वो डबल हो जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली मुझे मेरे काम से पहचाना जाता है तो मुझे बहुत खुशी होती है। तो जब वो परफॉर्मेंस की बात करती हैं, जब वो ऐसा बोलती हैं कि आप बहुत अलग लग रहे थे, आप सब में से अलग लग रहे थे। जैसे अभी मेरी एक फ्रेंड ने मुझे मैसेज किया था कि उन्होंने एक शॉर्ट फिल्म मेरी देखी अभी हालिया, तो उन्होंने बोला कि दूसरे एक्टर्स से पे नज़र नहीं जा रही थी, तुम पे ही नज़र टिकी हुई थी, तो ऐसा उनको वो हुआ।
बहुत बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट है,
तो मैंने कहा यार ये बड़ी बड़ी बात है। और जबकि जो दूसरी अदाकारा हैं वो बहुत खूबसूरत हैं, उसके बावजूद अगर कोई आपको देख रहा है तो ये आपके लिए बड़ी मतलब
चौड़ की बात है।
चौड़े चौड़े होने की बात है। तो मुझे वो मैसेजेस बहुत अच्छे लगते हैं उस तरह के।
सर और ऐसी कोई पिकअप लाइन जो आप किसी को दो,
आपको मारनी है वो
ट्राई कर सकते हैं।
ट्राई कर सकते हैं।
कल दुनिया ख़त्म होने वाली है और मैं ही आखिरी इंसान बचा हूँ, अब तुम्हारे ऊपर है तुम्हें क्या करना है।
आप ये समझ रहे हो वो कितना डिजास्टर है, सामने वाले ने ना बोला तो गई।
नहीं कर नहीं सकती ना, कल दुनिया ख़त्म होने वाली है भाई, आज ही है जो है, और आज मैं ही बचा हूँ, सब मर चुके हैं। तो हैव इट और Leave it.
Leave it. Thank you. चलिए
ये अच्छी पिकअप लाइन है नहीं वैसे।
वही मैं रियलाइज कर रही हूँ।
Sorry, I am very bad at it. मैं चाहता हूँ कि सामने वाले ही ये सब करे, मैं ऐसे करूँ।
सर मेरा एक क्वेश्चन था, जैसे आपने बताया कि आपका एक बदला था जो आपने पूरा कर दिया, आपकी मोटिवेशन जो नेक्स्ट मोटिवेशन है वो क्या है? एक मोटिवेशन तो कंप्लीट हो गई है।
नेक्स्ट मोटिवेशन इससे बड़ी है, वो बदला तो पूरा हो गया, लेकिन अब कि जिसे कहते हैं ना कि सर्वाइवल की कहानी है, अब अब वो शुरू होती है चैप्टर टू। अब आपको सर्वाइव करना है, आपको उस मैदान में खड़े रहना है, उस जंगल में खड़े होना है। जंगल है तो जंगल में खड़े होना है, खड़े होकर अपनी पहचान बनानी है, अपना एक लेवल क्रिएट करना है, क्योंकि कंपटीशन ख़त्म नहीं हो रहा है, बढ़ रहा है और आ, जंगल की आग की तरह बढ़ रहा है, वो रुकेगा नहीं क्योंकि बहुत लोग आ रहे हैं। अभी एक तो डिफरेंस ख़त्म हो गया है, अभी इन्फ्लुएंसर भी एक्टर है, यूट्यूबर भी एक्टर है, एक्टर तो एक्टर है ही है, जो पिछले थे मतलब जो पुराने थे वो भी बचे हुए हैं, आने वालों में से बिल्कुल पाँच साल का एक लड़का और तैयार खड़ा है एक्टर बनने के लिए, आप अभी कहीं बीच में हो, आपको अपना मुकाम बनाना है, तो वो चल रहा है ना, तो उसके लिए लगातार अपने आप को बेस्ट बनाना है, अपने प्रोड्यूसर अपने डायरेक्टर्स को ऐसा काम देना है या ऐसा बिहेवियर या ऐसा अपने आप को प्रेजेंट करना है कि उनको लगे यार इसके बिना काम नहीं होगा और ये बेस्ट है मेरे लिए।
ऑलरेडी
तो उनके साथ कितना कोऑपरेट करके आप काम कर सकते हो या चीज़ें कर सकते हो, वो एक थॉट है।
कि छाना है इंडस्ट्री पे अब, तो वो है। तो क्या मैं बोलता भी हूँ कि कहानी मेरी ना कुछ इस तरह से है कि वो तीन वर्ड हैं, वो मैं अभी याद आ जाएंगे तो मैं उसको शेयर करूँगा, वो मेरी पूरी कहानी बयां कर देगा। खैर
ठीक है, जैसे हम बात कर रहे थे और आपने बताया भी कि अब इन्फ्लुएंसर भी एक्टर है, एक्टर भी एक्टर है, और जो लोग थोड़ा सोशल मीडिया पर पॉपुलर हैं वो भी एक्टर है। तो ये जो पूरी खिचड़ी बन रही है उसमें समबडी जो एक्टिंग पढ़ के आ रहा है, साल लगा रहा है, थिएटर करता है, छोटे रोल्स करता है, क्या उनके साथ नाइंसाफ़ी है ये?
अब ये कहना तो मतलब कैसे इसको प्रेजेंट करूं मुझे नहीं पता, लेकिन डेफिनेटली इनजस्टिस तो है।
हम्म।
लेकिन इनजस्टिस तय कौन करेगा? कोई किसी ने, कोई कोई गवर्नमेंट संस्था तो है नहीं कि आप मेरिट पे आपको एडमिशन मिलेगा या फिर आप आ, मतलब एक पेपर दोगे पास होगे तो आपको फिल्म मिलेगी, वो है नहीं।
हम्म। हम्म हम्म
टैलेंट का गेम है, तो टैलेंटेड कोई भी हो सकता है। अभी टैलेंट ही आपके कितने फॉलोअर्स हैं, वो एक नया टैलेंट चल पड़ा है।
पैमाना बदल गया है ना।
हाँ, मतलब इंस्टाग्राम फेसबुक के फॉलोअर्स तय कर रहे हैं कि भाई कौन टैलेंटेड है, किस पे कितना पैसा होना चाहिए। मतलब मैं यहाँ पे किसी को वो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरे से जब एक्टिंग स्कूल में आ रहे थिएटर करने वाले जब अभी यंगस्टर्स पूछते हैं तो मेरे पास जवाब नहीं है अब कि मैं उन्हें क्या सजेस्ट करूं, मैं उन्हें क्या बोलूं कि तुम थिएटर में अपना सड़ते रहो, या मैं उनको ये बोलूं अबे छोड़ सब कुछ, कोई एक कंटेंट बना, यूट्यूब पे डाल, इंस्टा पे लाइव जा, ये कर वो कर। मैं क्या बोलूं उनको? मैं चाहता हूं उनको गाइड करना कि मैं बोलूं कि थिएटर कर, नाटक कर, दबा के कर, लेकिन कहानी उससे बनेगी नहीं उनकी। वो दो साल चार साल पाँच साल लगाएगा, फिर वो वहीं का वहीं खड़ा होगा, क्योंकि बॉम्बे वो जा नहीं पा रहा है, यूट्यूब पे वीडियो बना नहीं पा रहा है, क्योंकि वो थिएटर कर रहा है।
हम्म।
थिएटर अपने तरीके से होता है, लेकिन जब जो सबसे बड़ा पैमाना है, बड़ा तरीका है, वो यही है कि आप थिएटर एक्टिंग स्कूल में जाएं, अच्छे एक्टिंग स्कूल में जाएं, पढ़ें, दो साल तीन साल दें, फिर दो तीन साल का काम करें।
हम्म।
जैसे मैंने पाँच साल छः साल मैंने थिएटर किया लगातार, मैं फिल्म्स भी कर रहा था मगर मैं थिएटर छोड़ नहीं रहा था। मैं आज तक थिएटर करता हूँ, मुझे जब भी मौका मिलता है मैं थिएटर करता रहता हूँ। तो वो खिचड़ी इनफैक्ट जो आपने सही बात बोली वो बन गई है, अभी पता ही नहीं है।
हम्म।
वो तो शुक्र है कि शायद मेरे टाइम तक मुझे मौका मिल गया, या मुझे लोगों ने चुन लिया, या मेरी किस्मत में था, या मेरा टैलेंट था।
हम्म। हम्म।
अभी देखता हूँ तो मैं थोड़ा सा नए लोगों के लिए घबराता हूँ कि ये कैसे करेंगे, ये कैसे जाएंगे, इनको कैसे काम मिलेगा, क्योंकि पहले वो हो जाता था, interview हो जाता था, इंट्रोडक्शन हो जाता था, लेकिन अब तो बेचारे ये ईमेल के सहारे बैठे हुए हैं।
हम्म।
वो ईमेल पे कितने मेल जाते होंगे, कहाँ कोई इनका ईमेल देखने वाला है, या ये ऐसा कौन सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करेंगे बिना मौका मिले जिससे इनको ले लिया जाए।
हम्म।
तो बड़े सारे सवाल हैं। अब भगवान से सुबह उठ के यही बोला करो, भाई मेरी किस्मत सुनहरी कर दे, काम तो चलो चली जाएगा।
आपने बहुत साल, मैं स्ट्रगल नहीं कहूँगी, मेहनत कहूँगी, आपने बहुत साल मेहनत की। आप एक्स्ट्राज में रहे, आप सीरियल्स में रहे, मूवीज़ में छोटे रोल किए जब तक आप बहुत ही रिकॉग्नाइज्ड रोल्स मिले आपको।
जी।
तो इस सब के बीच में जब आपने वो समय देखा कि आप आपका ग्राफ ऊपर जा रहा था, तो एक बार जब आप फेमस हो गए, लोग पहचानने लगे कि दूर से देखते हैं अरे यार वो जतिन सरना है, सो ये फेमस हो जाना और रिकग्नाइज हो जाने का क्या क्या फ़ायदे होते हैं और कैसा, मतलब क्या तसल्ली और ये प्राउड वाली फीलिंग आती है या अभी समय है उसको आने में?
अब मेरे को तो लगता है, मतलब मैं उसको बिल्कुल डिनाई नहीं करूंगा कि जो प्यार मुझे मिलता है, ये बिल्कुल ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मेरा मेरा मेरी ऑडियंस जो मुझे देखती है, जो मुझे पसंद करती है, वो बिल्कुल अनबायस होके प्यार करती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो मेरे टैलेंट को, मेरे कैसा जो भी मैं अच्छा जैसा भी इंसान हूँ उसके तौर पे, तो मुझे तो उसकी ताकत है।
हम्म। हम्म।
और इसके फ़ायदे हाँ होते हैं, डिस्काउंट अच्छा मिलता है, कई बार फ्री में भी मिल जाता है। आ, आ, उसके साथ जो प्यार मिलता है ना, वो बहुत कमाल होता है। मैं एयरपोर्ट पे जाता हूँ तो सी I S F के जो जवान है वहाँ पे काम कर रहे हैं, वो सीरीज़ देखते हैं, वो देखते हैं कहाँ, वो पूछते हैं, तो वो अरे अरे सर, अरे कैसे हैं आप, तो वो ऐसा लगता है कि यार एक्नॉलेज हो गया मेरा काम।
हाँ। हम्म हम्म।
किसी दुकान पे चले गए कुछ खरीदने, अरे सर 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 बस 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 डिस्काउंट दे दो, तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा, आप आखिरी से थोड़ा पहले सफ़े में आ जाएंगे, पहली लाइन में आ जाते हैं, वो सब होता है।
हाँ।
लेकिन मैं किसी को काट के वो काम नहीं करता हूँ।
हम्म।
जेन्युइनली अगर आ, है तो मिल जाएगा तो नॉर्मली कर लेता हूँ, नहीं तो मैं किसी को काट के नहीं करता हूँ।
अच्छा, गूगल कब किया था आपने अपने आप को पहली बार कि who is जतिन सरना, या जतिन सरना जाकर गूगल किया हो?
तो शायद सेक्रेट के बाद किया होगा, सेक्रेड गेम के बाद। उसके बाद मैं आज तक करता रहता हूँ, कोई नई स्टोरी I है क्या मेरी, तो वो सब चलता रहता है।
<laughs> अच्छा, क्योंकि आप दिल्ली में रहे हैं, पले बड़े हैं, पालिका से शॉपिंग वॉपिंग की है?
अरे पूछिए मत, पालिका तो मतलब एकदम सपना होता था, कनॉट प्लेस आना सपना था, क्योंकि मैं जमुना पार का हूँ और जमुना पार से सीपी जाने के लिए दो बसें बदलनी पड़ती थी मुझे।
हम्म। हम्म।
350 एक चलती थी मेरे घर के सामने से, या फिर 39 नंबर एक बस होती थी, वो थोड़ा सा घूम के जाती थी।
हम्म।
ये मैं आपको ब्लू लाइन बसों की बात बता रहा हूँ, ब्लू लाइन डीटीसी बसों की, इतना पुराना हूँ मैं।
हाँ।
<laughs> तो <laughs> तो पालिका में एक बात बड़ी तय होती थी कि वहाँ पे आपका कटना है, वहाँ कटवा के ही आओगे और आपको सामान भी उतना अच्छा क्वालिटी का नहीं मिलेगा।
<laughs> 22 साल के हैं यार। <laughs> हाँ।
लेकिन चुल होती थी बहुत टाइम, बहुत उम्र तो बहुत लंबे समय तक तो मैंने विंडो शॉपिंग ही करी है, मतलब खरीदना कुछ, क्योंकि जेब में पैसे ही नहीं थे, तो विंडो शॉपिंग ही करनी है। तो चलो भाई दोस्त को उठाया, चल आज संडे है पालिका चलते हैं, सीपी घूम के आते हैं। तो सीपी में अपनी ज़िंदगी में कर, अभी जब तेईस चौबीस साल का हो तब तो मैं सीपी मैंने एक्सप्लोर किया, उससे पहले तो छू के सीपी निकल जाते थे। दुकान के किसी काम से जा रहे हैं करोल बाग, तो देख लिया अच्छा ये कनॉट प्लेस है, तो बड़ा फैसिनेटेड हो जाता था, अरे यार ये तो अलग ही दुनिया है, अपन जमुना पार में नाले के पास पड़े हुए हैं <laughs> ये दुनिया अलग है, ये तो कुछ और ही है।
हम्म। <laughs>
तो पालिका में डेफिनेटली बहुत बार शॉपिंग की है, आ, बुरा माल बहुत महंगा खरीदा हुआ है कई बार वहाँ से, और कई बार बुरा ही माल बहुत सस्ते में भी खरीदा हुआ है।
हाँ। क्या बात है। चलिए, लोग आईक्यू चेक करते हैं, हम आपका बीक्यू चेक करते हैं, बॉलीवुड क्वेश्चन, ठीक है?
अच्छा शुक्र है।
मैं कुछ डायलॉग बताऊंगी, आपको मूवीज बतानी है, ठीक है?
जी।
तो सबसे पहले है कि मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता।
द दीवार,
जी बिल्कुल सही। मैं अपनी फेवरेट हूँ।
कभी खुशी कभी गम, मैं अपनी फेवरेट हूँ। जब we met, Kareena Kapoor, right?
yes Yes. सत्तर मिनट, सत्तर मिनट है तुम्हारे पास।
चक दे शाहरुख खान साहब,
स्वागत नहीं करेंगे आप हमारा?
दबंग सलमान खान,
हीरो बनना कौन चाहता है, मैं तो विलन हूं।
नवाज भाई,
नहीं। Your favourite
Irfan Khan साहब, अक्षय कुमार का कौन सा है?
गाइस, once upon a time.
In Mumbai. अरे गलती हो गई, कोई बात नहीं।
<laughs> अच्छा, आप एक बार अक्षय कुमार बन के अपने स्कूल पहुंच गए थे?
हाँ, हाँ, अक्षय कुमार, वो हुआ ये था कि इन्होंने स्कूल वालों ने बोला कि फैंसी ड्रेस कंपटीशन है, तो आप फ्यूचर में जो बनना चाहते हैं वैसे ड्रेस होके आइए।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो अपन तो वही था कि अक्षय कुमार ही बनना है। तो मोहरा फिल्म आई थी उस दौरान, तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त हिट हो गया था।
हाँ।
तो मेरे पास इत्तेफाक से, हाँ नहीं, काली पैंट थी, एक हाफ वास्केट थी, मरून कलर की कुछ प्रिंटेड वास्केट थी, ब्लैक टी शर्ट ऐसा कुछ डाल के, और मम्मी का वो स्कार्फ नहीं होता वो ब्लैक कलर का पहन के मैं स्कूल में पहुंच गया, वहाँ डांस वांस भी किया।
लेदर जैकेट। हाँ। हाँ। सर पे बांध।
तो तब से वो तय हो गया था कि यही बनना है फ्यूचर में।
मतलब टीचर्स ने पूछा कि क्या बन के आए हो या समझ में आ गया था उनको?
नहीं, वो उठ के जैसे ही मैंने ऐसे किया तो तब तक, तब तक सब समझ चुकी थी, ए, ये तो।
<laughs>
तो अभी जब उस स्कूल के मेरे जो दोस्त लोग हैं, क्लासमेट्स, उनके जब मैसेज आते हैं, यार तूने वही किया और तू वही कर रहा है जो तू चाहता था, तो बहुत अच्छा लगता है।
हाँ। हाँ।
तो मुझे बड़ा ऐसा फील होता है कि हाँ यार, अगर दिल से वो कहते हैं ना, जो बात है, दिल से किसी चीज़ को चाहो तो पूरी कायनात उससे मिलाने की साजिश में जुड़ जाती है। तो वही हुआ शायद।
क्या बात है। interview हम ऑलमोस्ट एंड करने वाले हैं, तो मैं आपसे एकदम एंड के वक्त बस चाहती हूँ कि आप कुछ चीज़ें हमें एकदम बंटी के स्टाइल में करके दिखाएं, एंड I am sure सब लोगों को इससे हेल्प मिलेगी। ठीक है, सबसे पहला है कि मोमोज वाले भैया से एक्स्ट्रा चटनी कैसे मांगे।
ये लो डालना,
<laughs> ठीक है, दूसरा है दोस्त को उधार दिए हुए पैसे वापस कैसे मांगे।
दोस्त को उधार दिए हुए पैसे, या पैसे देगा नहीं, छतरी को उछाड़ो तेरी। <laughs>
<laughs> और बॉस
ये मुझसे करवाया जा रहा है, मैं कर नहीं रहा हूँ।
और बॉस से छुट्टी कैसे मांगे।
बहुत से छुट्टी कैसे मांग, ए मार छुट्टी देना।
यार ये कहा ना तो सबकी नौकरी जाने वाली है।
तो इतना एटीट्यूड चाहिए आपको लाइफ में, नहीं तो फिर नहीं मिलेगा कुछ भी।
अच्छा, आपकी कभी अगर बायोपिक बनती है तो उसका नाम क्या होगा?
आउटसाइडर,
और क्यों?
क्या मैं outsider?
But you are just ruling in everybody's heart यार।
हाँ, बट मैं आउट हूँ तो आउटसाइडर ही ना इंडस्ट्री से।
आपको, आपको जितना इंडस्ट्री ने अपनाया है वो आने वाले सालों में आपको और अपनाएगी। आप बड़े-बड़े फिल्म मेकर्स के साथ काम कर चुके हैं, आप विशाल भारद्वाज के साथ काम कर चुके हैं, विक्रमादित्य मोटवाने के साथ,
बिल्कुल, वो उसका उनके साथ काम करना बाकी है, लेकिन उनकी ब्लेसिंग्स मेरे साथ है।
उनके साथ, हाँ।
जो शॉर्ट फिल्म करी थी उसके लिए वो आए थे मुझे ब्लेस करने के लिए।
हम्म, और आपने उनको मैसेजेस भी काफ़ी किए थे मैसेंजर पर।
वो अनुराग सर को किए थे।
अच्छा, हाँ,
विशाल जी को मैं विशाल, विशाल जी को मैं इंस्टा मैसेज करता हूँ,
मैंने उनके क्लिप्स देखे थे आपके साथ।
विशाल जी के। वो मेरी शॉर्ट फिल्म हम शूट कर रहे थे, उसके क्लैप देने के लिए वो आए थे।
हाँ, शॉर्ट फिल्म के वक्त। हाँ।
मसूरी में हम शूट कर रहे थे, कोफुकू, अदा शर्मा है उसमें, तो मस-, मसूरी में शूट कर रहे थे, तो विशाल जी वहीं रहते हैं, तो वो आके उन्होंने क्लैप दिया था।
हाँ जी, हाँ।
And so nice of him, so humble he is, और बड़े प्यार से मिले और उनका आशीर्वाद मिला। तो इस साल मुझे तो ऐसा लगता है उनके तीन प्रोजेक्ट रिलीज हुए, उनकी दो।
अगेन I am manifesting कि आप उनमें <laughs>
बिल्कुल मैं खुद मैनिफेस्ट करना चाहता हूँ। Vishal sir I want to work with you, Imtiaz sir I want to work with you, Shoojit da I want to work with you. तो ये सब मेरे बड़े फेवरेट।
आपके मैनिफेस्टेशन में एक छोटा सा मैनिफेस्टेशन मेरा भी है। Whenever you are working with Imtiaz sir, you are connecting me with him.
Definitely मेरा एक किस्सा है, इम्तियाज़ अली साहब से मैं मिला था रॉक स्टार के दौरान।
हाँ, मैंने देखी है फोटोज।
अरे वाह। तो मैं फिल्म, मैं, मैं एक प्ले कर रहा था जो इरशाद कामिल साहब का लिखा हुआ बोलती दीवारें, तो वो प्ले में हीरो था मैं, वो inter religion caste, caste marriage का कोई वो नाटक था।
हम्म, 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 हम्म,
तो इम्तियाज़ अली साहब आए हुए थे क्योंकि वो रॉक स्टार का म्यूज़िक लॉन्च कर रहे थे। तो मैं अपने सीनियर से पूछ रहा था, मैंने कहा यार सच में ऐसा होता है कि you know आज भी ऐसा होता है कि एक डायरेक्टर आएगा, वो एक्टर को परफॉर्म करते हुए देखेगा, उसे पसंद आएगा, वो कहेगा तू मेरी नेक्स्ट फिल्म कर रहा है। तो वो बोले बाबू हो सकता है ऐसा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैं और दंड वंड पेल के ना बिल्कुल चेस्ट वेस्ट फुला के, उस वक्त जितनी भी थी, तो मैं बिल्कुल चला गया। और इम्तियाज़ साहब बैठे हुए थे, प्ले देख रहे थे, तो एक सीन आता उसमें कुर्ता वुर्ता कुछ उतारना था और बेयर बॉडी रहना था। तो मैं बहुत पंप वम्प करके चला गया और मैं ऐसे एक्टिंग कर रहा हूँ ना कि हाँ इम्तियाज़ सर मुझे देख लो, मैं आपका नेक्स्ट लवर, आपके फिल्म का हीरो हूँ।
हाँ।
तो फिर वो आए पीछे, मैंने उनसे बोला भी इस बात का जिक्र भी किया, तो उन्होंने तारीफ़ करी कि अच्छे एक्टर हो तुम और हम ज़रूर किसी दिन काम करेंगे। So yes
I so want to watch you in one of his films.
I will, I think I am the apt actor for, for his kind of stories. वो जितनी डेप्थ प्यार को लेके और जितनी, मतलब मुझे, मैं ये भी बड़े दावे के साथ कह सकता हूँ, बहुत से लोग समझ नहीं पाते हैं इम्तियाज़ अली साहब की फिल्मों को समझना।
तमाशा बहुत सारे लोगों के बाउंस होकर निकल गई थी, रॉक स्टार निकल गई थी।
रॉक स्टार के कई सीन हैं जिसमें नहीं समझ में आया लोगों को या कई चीज़ें हैं, और मुझे ऐसा लगता है वो बहुत लैला मजनू में, जो कि उनके भाई की फिल्म है, लेकिन आप बहुत कनेक्ट हो जाते हो उन फिल्मों के साथ।
हाँ,
तो मुझे बहुत पसंद है उनका सिनेमा, मैं चाहता हूँ कि मैं उनका हीरो बन के आऊँ किसी फिल्म में।
All the very best.
Thank you, thank you so much,
Thank you so much. Thank you for coming on Uncut.
thank you so much.
It was a pleasure talking to you.
Honestly we wish you कि आप और बेहतरीन फिल्म्स करें और बेहतरीन आपको वेब सीरीज मिले, आप बंटी जैसे कैरेक्टर्स करें, आप बंटी बबली जैसे कैरेक्टर्स करें, आपको रोमांस मिले, आपको एक्शन मिले, वी कॉमेडी मिले।
Thank you thank you. <laughs> कॉमेडी मिले।
We wish you all the very best.
Thank you, thank you so much, thank you guys.
Thank you so much guys, a round of applause for him. ये थे जानदार, जबरदस्त और बेजोड़ जतिन सरना। इनका interview आपको कैसा लगा वो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। और भाई बंटी जी आपसे कुछ कहना चाहते हैं, सुन लीजिए
या सब्सक्राइब करना uncut को,
भाई, कर लेना। अगर आपने uncut को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये <laughs> बल्ला भी चलेगा भाई।
तो बल्ला चलेगा, बल्ला bat.
So subscribe to Uncut and keep following us for more such interviews and videos.
Thank you guys, thank you so much,
Thank you so much. It was amazing talking to you.
thank you so much. Same same here, same here.